देखिए, मध्य प्रदेश भारतीय जनता पार्टी का एक तरह से सबसे पुराना गढ़ है उत्तर भारत में, संघ के ज़माने से, जनसंघ के ज़माने से, संघ तो अभी भी है। और अगर उत्तर भारत में सबसे पहला जो प्रयोग जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का शुरू हुआ था तो मध्य प्रदेश से शुरू हुआ था। 2018 में जब भारतीय जनता पार्टी हार गई है, चूक गई, मैं चूक गई इसलिए कहूँगा कि वो हार जो थी बहुत नॉमिनल हार थी, वोट परसेंटेज उनका थोड़ा ज़्यादा था, सीटें उनकी छः सीटें कम थी, 109 उनकी थी और एक सौ चौदह कांग्रेस, पाँच सीटें कम थी, यानी बिल्कुल पाले तक पहुंचते पहुंचते चूक गए। जैसे गुजरात में 2017 में कांग्रेस चूक गई थी साले पाले पर पहुंचते पहुंचते निन्यानवे और नब्बे के फेर में। तो इस बार भारतीय जनता पार्टी ऐसा कोई मौका नहीं छोड़ना चाहती जिससे बाद में कहने को मौका मिलेगा अरे ये कर देते तो ये होता। एक एक सीट उसके लिए इंपॉर्टेंट है। तो उन्होंने क्या किया, पहली सूची बन जारी की, वो सूची जो भारतीय जनता पार्टी की कमज़ोर सीटें थी उन्होंने जारी की। ये जो दूसरी सूची सूची आई जिसमें सात सांसद और एक जनरल सेक्रेटरी कैलाश विजयवर्गीय, चार मंत्री, तीन तीन मंत्री केंद्रीय, इनको उतारा गया।
जी। तीन।
ये वो सीटें हैं जो भाजपा बहुत भारी अंतर से लगातार हारती रही है। जो सीट इनको दी गई है कैलाश विजयवर्गीय को इंदौर की, जो संजय शुक्ला जहाँ से कांग्रेस के विधायक हैं, वो बहुत मजबूत, इस तरह ऐसी सीटें दी गई। तो भाजपा इस कोशिश में है कि जो अपनी मजबूत सीटें हैं वो तो वो निकाल ही लेगी जो 2018 में जीती थी, लेकिन जो सीटें उसको लग रहा है कि ये गड्ढा जिनको माना जाता है उनको भी कैसे निकाला जाए ताकि जो पिछली बार कमी रह गई थी वो इस बार पूरी हो जाए। तो एक तो इसका संकेत ये है कि इसलिए अपने जो उनके कद्दावर नेता हैं उनको उतार दिया, नंबर वन। दूसरा संकेत ये है कि मध्य प्रदेश में Shivraj Singh चौहान पिछले सत्रह अठारह साल से मुख्यमंत्री हैं, पार्टी वहाँ एक नया नेतृत्व विकसित करना चाहती है। अब वो जनता में मैसेज देना चाहती है कि इस बार अगर हमारी सरकार बनी तो हो सकता है Shivraj Singh की जगह कोई और मुख्यमंत्री बने, तो कौन बन सकता है? तो जो वरिष्ठ नेता दावेदार माने जाते हैं उनको मैदान में उतार दिया गया, भाई नरेंद्र सिंह तोमर, प्रहलाद पटेल, कैलाश विजयवर्गीय, ये वो बड़ा, इसके अलावा नरोत्तम मिश्रा और बी डी शर्मा तो हैं ही मैदान में। तो एक तरह से गैलेक्सी ऑफ लीडर्स कि भाई Shivraj Singh चौहान हैं, वो कैप्टन अभी हैं, लेकिन आगे कैप्टन नहीं कि नहीं रहेंगे, ये पार्टी ने तय कर लिया कि सामूहिक नेतृत्व में हम जाएंगे। शिवराज जी को कोई अनाउंसमेंट नहीं होगा, इनकम्बेंट चीफ मिनिस्टर हैं, लेकिन वो बनेंगे कि नहीं बनेंगे ये तय नहीं है, नंबर एक।
ये भी साफ नहीं होगा।
नंबर दो, दो बातें ये तो एक अब वो सारे फ्रेम आ गए, ये तो इससे क्या हुआ। और तीसरा भाजपा को लगता है जो उनकी रणनीति है कि एक तो नई लीडरशिप होगी तो उनके अंदर भी उत्साह होगा, दूसरा कार्यकर्ताओं के बीच में एक संदेश जाएगा कि हमारे बड़े नेता चुनाव मैदान में हैं तो इसलिए हमको और ताकत से मेहनत से लड़ना, ये साइकोलॉजिकल एक परसेप्शन की बात। लेकिन इसका एक जोखिम भी है।
जोखिम ये है कि जैसे कांग्रेस का कहना है या कुछ विश्लेषकों का कहना है कि पैनिक बटन दबा दिया बीजेपी ने, जो फीडबैक मिल रहा है तो लग रहा है कि बहुत मुकाबला कांटे का है या अभी हम पीछे हैं, सर्वे भी जो इस तरह से आ रहे हैं, तो इसलिए बड़े नेताओं को उतार दिया ताकि परसेप्शन जाए।
हम्म।
जोखिम ये है कि जो बड़े नेता, मेरा अपना आकलन हो सकता है, मेरा आकलन सही गलत जो भी हो, अब मान लीजिए नरेंद्र सिंह तोमर हैं, उनका प्रभाव उस पूरे क्षेत्र में है। अगर वो अपना चुनाव न लड़के वो दस सीटों पर हो सकता है जा करके प्रचार करके डलवा सकते थे। अब उनके लिए प्राथमिकता ये हो गई कि अपना चुनाव हर हालत में जीतना है, क्योंकि वो एमपी हैं, केंद्रीय मंत्री हैं। अगर कहीं चूक गए, हार गए चुनाव वो, तो, तो उनकी राजनीति का ही पूरा जो है उसमें पटाक्षेप हो जाएगा या काफ़ी एक बड़ा धब्बा लग यही कैलाश विजयवर्गीय के साथ होगा, यही फग्गन सिंह कुलस्ते के साथ। तो ये एक खतरा उनके लिए। अब वो ज़्यादा समय अपनी सीट पे देंगे जहां वो चुनाव लड़ रहे हैं, क्योंकि उनको हर हाल में जीतना होगा। तो ये अब कैलाश विजयवर्गीय का जो बयान आया कि मैं तो लड़ना ही नहीं चाहता था, मुझे तो दे दिया गया अचानक, नरेंद्र सिंह तोमर के बयान में भी पीड़ा छिपी हुई है।
जी। मैं वही लेना चाह रहा था सवाल अगला।
उन्होंने कहा कि मैं पार्टी के सिपाही हूँ, जो पार्टी कहेगी करूँगा। यानी जैसे मुझे मान लीजिए अगर रामगोपाल जी मेरे संपादक थे और मुझे कहते हैं कि जाकर के आप जो है वो मच्छरों वाली रिपोर्ट कर लो जाके वहाँ सीलमपुर से, और मैं ब्यूरो में हूँ, स्पेशल करस्पॉन्डेंट में यही कहूँगा कि मैं तो अखबार का रिपोर्टर हूँ, जहाँ भेज देंगे मैं कर लूँगा जा करके, नगर निगम भी कर लूँगा। तो कुछ उस तरह की पीड़ा थी उनके अंदर, तो वो है। इसलिए मुझे लगता है कि ये दुधारी तलवार है जो भारतीय जनता पार्टी की रणनीति है। अब इसके परिणाम क्या निकलेंगे, कैसा निकलेंगे, ये तो आने वाले समय में और नतीजों से पता लगेगा।
अमर उजाला अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें अमर उजाला, चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताज़ा खबरें, वो भी एचडी क्वालिटी में। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर। अमर उजाला, निष्पक्ष, निर्भीक, निरंतर।